So, Hello Student! आज हम carbonated topic पढ़ेंगे फार्मा कोगनोसी से तो यह topic जो है इसको हम पहले इसका वो देखेंगे definition देखेंगे उसको फिर फिर यूज देखेंगे mechanism of action देखेंगे और फिर उसको फिर इसके 10 जो इसके base पे जो carbonated base पे जो multiple choice question बनते हैं उसको हम देखेंगे with proper explanation तो यह जो आपका जो टॉपिक है यह आपके एकजीट एक्जाम में भी काम आएगा और जो एकड़मिक लेबल का जो एकजाम होता है उसमें भी आएगा अब तो उसमें आपको बहुत यूजफुल होगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको तें कार्मेटिब यह जो टर्म ह का मतलब क्या होता है एक कार्मेटी इज covenant that that helps that help to prevent the formation of gas तो इसका जो मतलब मेजर इंपोर्टेंट जो वर्क होता है यह हमारे इस ट्मक में जोगयास formation होता है उसको यह रोकता है काम मेंडी का मेन जो मतलब परपाज यही है तो आफ आगे देखते हैं मचायां ज्यों सबसे पहला है रिलक्स सिंग गैस्ट्र萌 इंटष्टाइनол मसल गैस्ट्रीकतर यूंट टे जिसको लेने से वो मसल्स होते हैं, वो रिलाक्स होता on का और जो पेट में घुडर्द के इसके रिए बढ़रा देता है जिसके थरू गैसर भी आराम शराला होता है जिसके घास का फ्रमेशन सक्रिक deed संब कार्मिनेतीब का वर्क वह गैसhalb मशन को रोकना ही है तो इसका हम ते पार सूर इसका ढखते हैं इसका तीसरां डेजिशंग गैस प्रोक्याइन kषण कई वही चीज़ है फुलोरा होते हैं उनको यह इनिविट करता है जिससे गैस का फार्मेशन कम होता है और लास्ट जो हमारा इंप्रूबिंग डाइजेशन सिंपल अगर जो हमारा डाइजेशन इंप्रूब है तो जैसे माली जे किसी को सिंपल अगर जो फूड का अच्छे तरीके से पाचन हो जाएगा हमारे इस टमख में तो जो गैस का प्रोड़क्शन हो बंद हो जाएगा अपने आप ही तो इससे हमको रिलीव मिल जाएगा तो मल्टिपास च्वाइस कोश्चन हम देखते हैं तस कोश्चन है हमारे पास उसक इसका परलुइंग इस प्राइमियर inon फार इट से करनेृटि प्रोपर्टि इसका पहला ऑप्सर मेरा और दूसरा आपम तो इसका पहला ऑप्टा अग्टार्शर कार नंढ प्रोपर्टी अगर नंग ब्लॉट लूटिंग व्रोटिंग क मतलब समय लेते हैं कि सब्सक्राइब प्लॉट इता है तो अर खाने की इच्छा नहीं होती है तो उसको एक सब्सको बोले तो प्लटिंग को उसी को ये मतलब रिलیک्स करता है और intestine अपको जानना या आपको हमने पहले बता चुका है तो पहले इसका ऌप्षिन है रिग्षिंग इन्फटन दूसरा इंकरीज दबायल प्रोड़क्शन और तीसरा रिलेक्सिंग गैस्ट्रोइंट्रिश्ट्राइनल मसल चाथा इंहांसिंग इम्यून रिस्पोंस तो इसमें इन्म्यून टाइप का होता है अगर जो वो मतलब नहीं रहेगा तो यह गैस भी नहीं बनाएगा तो इसका देखिए हाँ पर सलूशन है आप्शन सी सही है इसका सलूशन जो है यहीं चीज़ है कार्मिनेटी वर्क प्राइमरिली वाई के रिलाक्सिंग दा इसमूथ मसल आफ दा गैस्ट्रो इंट्रेस्टाइनल ट्रैक्ट इसका जो मेजर एक्शन जो है इसी के तुरू होता है फिच है इन एक्सपल्जन आफ गैस एंड रिडियोसिंग ब्लॉटिंग एंड डिसकंफर्ट वही मतलब जब मसल्स जोती है हमारे कि रिलाक्स हो जाएंगी तो गैसी तरीके से पास होगा और जो ब्लॉटिंग जो पेट में फूल आप मतलब ऐसे लगता है कि भारी भारी पन लग रहा हो भी हमारा कम हो जाएगा तो इसका तीसरा कोस्टन देखते हैं विच केमिकल कंपाउंड फाउंड इन पिपर मिंट गंट रिप्यूट टो इट कार्मिनेटिव पिपर मिंट एक जो पाउधा होता है उसमें ऐसा मतलब कौन सक्टेम कल पायाता है जो कि अपना कार्मिनेटिव एक्शन दिखाता है मतलब जो गैस का फार्मेशन नहीं बनने देता है इसका पहला ऑप्शन है सैपोनिन दूसरा मैं जबनेटिया सेपोनि Brokenrust जो इसका ञतर ओप्शन वें गार्मिन देखना के साव्शन देखेते हैं मेंतर इसका। तो वही चीज है इसको फिर आगे देखते हैं कार्विनेटिव आर आफटें यूज्ट टू रिलीव विच आप दफालोइंग सिम्टम मतलब कार्मेटिव जो हता है वह कौन से सिम्टम से रिलीज दिलाता है हमको तो इसका हमने पहले देख चुका है तो डायरिया होगा नही इसका जो सही option हो जाएगा यह ब्लॉटिंग एंड गैस मतलब पेट का फूलना कम कर देगा और गैस को यह तरीके से पास करा देगा तो इसका भी यहाँ पर सलूशन है इसको सलूशन आप देख लीजिएगा फिर विच पार्ट आफ फैनल प्लांट इस प्रैमिरी यूज फारीट कर देखा लॉजिए पुछ है मार देख तो यह जिरा जो है इस की मतलब मतलब आ directions करा का मेनटिभ दिखाता है कि लुजब का दूका पार्ट साकुन सा तो इसका जो पहला प्हुंजतर डूसरा फिलावर तीसरा छीड है जोथा रूट है इसका सही आप्शन हो जाएगा उस सीड है सीड का ही हम मतलब यूज करते हैं कार्मिनेटिव तो फिर इसका जो छटवा है इसको कैमोमाइल कैमोमाइल एक नोन कार्मिनेटिव बिलॉंग टूइच प्लांट फैमली मतलब यह पूछ रहा है काम माइल जो हता ह है एक कार्मिनेटिव है जो कि मतलब किस फैमिल से बिलॉंग करता है तो इसका जो सही आप्शन हो जाएगा एश्ट्रेसी चलिए नेक्स्ट कोर्शन की तरह बढ़ते हैं कुछ दा फालोइंग एसेंसियल ओयल इस कामनली यूजड ऐस कार्मिनेटिव इसमें पूछ रहा है करता है और अब आठवा देखते हैं में전ल कार्मिनेटिव करता है यह था यह मिन्थाल इसन को याद रहना हो Crash क्या करता है help करता है relaxing gastrointestinal muscle and relieve gas और अब आठवा देखते हैं इसमें the term of carminative refer to substance diet लग कार्म जो टर्म है वो किस substance को refer करता है इसमें reducing inflammation गलत है यह इंक्रीज यूरिन प्रोडक्शन यह भी गलत है prevent of expulsion gas from the intestinal तो यह सही है आपका है मतलब यह क्या करता है गैस को बनने से रोपता है कि जो बन भी गया है तो गैस को इस पास कराता है इसका जो सलूसां है यहां पर देख लीजेगा बाकिक कॉस्चन नम्बर नों कहरावे इज अन्लोन फारीट कार्मेरिटी प्रॉपर्टी फालोंग मेजर कांस्टिटुएंट इसमें एसंचा अलम मैं सहे कांस मेजर कांस्टिटइट पाई आता है तो इसमें पहला ऑप्सन था EPA और बूसरा यूजीन ओन और तीसरा के रहावन ऑर लिनल ऑर इसमें वस पाइज होसा है के सुद्स इसमें कारवे में के रावे मतलब मेजर कांस्टिशुएंट का होता है तो इसका कुछिन नमर दस लेखते हैं फिच का रिमेटिव हर्व इज आफटें यूज टू रिलीव इनफैंट को लिख यह बहुत इंपोर्टेंट टर्म है जो इनफैंट को लिख है यह इनफैंट और यह को लिख इसको पहले समझ लेत कौन सा वो देते हैं मेडिसिन इसमें हम फैनल देते हैं उस समय उसको फैनल देते हैं क्यों पता नहीं चलता है जनली सबको तो इसलिए उस टर्म को हम बोलते हैं इनफैंट को लिख तो यह रहा आपका 10 कोस्टन जो की अच्छे तरीके से हमने मतलब इसको एक्स्प्रेंड कर दिया है टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है इसलिए हमने इसको सभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको देख लिजीए बाकी अब इसका जो लिंक है यह हम अपने टेलीग्राम में देंगे इसका यह पूरा पीडियेफ तो आप इसको पढ़ लीजिएगा कि आपके एकडमिक लेवल पर भी एकडिक रिजाम पर लेवल पर सभी में काम आ जाएगा ओके बहुत-बहुत धन्यवाद और आप लोग इसको देखिए तो बताईए हमको कमेंट में जिससे हमको पता चले और आप से रेगुलर वीडियो यह आती रहेंगी आपके लिए तो